नमस्कार साथियों, मेरा YouTube channel Suvidha 2010 में सादरपूर्वक अभिनंदन। मैं हूं रविकांत भगत। इस वीडियो के माध्यम से हम लोग बात करेंगे समग्र शिक्षा अभियान के तहत प्रायोजित dahar App से विद्यालय से बाहर बच्चों का door to door online survey कैसे करेंगे। आपका सर्वे सही हो, त्रुटि रहित हो, इसलिए सर्वे से जुड़े तथ्यों की जानकारी सही सही होना बहुत जरूरी है, जो आज इस वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। जैसे कि पहला वीडियो में dahar App के बारे में संपूर्ण जानकारी दे चुका हूं, आपका यूजर आईडी पासवर्ड क्या होगा बता चुका हूं। अगर आपको याद नहीं है, मेरा पहला वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, फिर से एक बार देख लें। सबसे पहले बता दूं, वीडियो लंबा हो सकता है, धैर्य के साथ और बिना स्किप किए वीडियो को शुरू से अंत तक ध्यान से सुने, देखें, स्टेप को समझते जाएं ताकि आगे आपको कोई प्रॉब्लम न हो। वीडियो अच्छा और उपयोगी लगे तो लाइक कर जरूरतमंदों को शेयर कर दें। नई नई जानकारी पाने के लिए नए दर्शक चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें।
तो चलिए सबसे पहले हम लोग चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और ओपन करते हैं dahar App. ऐप ओपन होते ही एक इंटरफेस आएगा मोबाइल पर, जिसमें ऊपर में लिखा होगा dahar और नीचे लिखा होगा digital application for holistic action plan and reviews, और फिर उसके नीचे लिखा है देख लीजिए for out of school children survey enrolment and maintenance. फिर आपका ऐप का लोगो और फिर उसके नीचे जो है उपयोगकर्ता का नाम दर्ज करें और फिर नीचे है पासवर्ड, फिर नीचे लॉगिन दिखाया जा रहा है। तो आप इसमें क्या करना है, उपयोगकर्ता का नाम मतलब आपका आईडी और पासवर्ड डालना है। हम आपको इसके पहले का वीडियो में बता चुके हैं कि आपका आईडी पासवर्ड क्या होगा। तो चलिए हम लोग आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करने की कोशिश करते हैं। सर्वेयर लॉगिन की परिस्थिति में यूजर आईडी के जगह हम लोग डालेंगे सिक्स डिजिट का टीचर आईडी और पासवर्ड के जगह डालेंगे चार डिजिट का एम पिन। आपको रिकॉल करा दूं, ई विद्या वाहिनी में टीचर लॉगिन करते समय जो आप यूनिक आईडी यूज करते हैं जो सिक्स डिजिट का होता है वही आपका टीचर आईडी है और इसी टीचर आईडी से आप अपना डेली अटेंडेंस बनाते हैं। और ई विद्या वाहिनी का जो टीचर लॉगिन करते समय आप पासवर्ड यूज करते हैं एम पिन, वो चार डिजिट का होता है, वही आपका एम पिन है जो dahar App के पासवर्ड है। अब आईडी पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन में टच करते ही एक पेज खुलेगा जिसमें देख लीजिए लिखा होगा ऊपर में आउट ऑफ स्कूल सर्वे, फिर स्कूल नेम, फिर यूडाइस कोड, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और फिर देख लीजिए नीचे स्टार्ट बटन है। तो स्टार्ट करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा देख लीजिए ये कोना राइट लेफ्ट साइड कॉर्नर में थ्री लाइन्स है, उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं कि क्या है। तो चलिए हम लोग उसको टच करके देखते हैं। देख लीजिए आ गया क्या, वही है, ये लोगो है आपका स्कूल का, हो सकता है कि अपना जो सर्वेयर है उसका भी फोटो आप लगा सकते हैं।
उसके नीचे वही है आपका स्कूल नेम, ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट और लैंग्वेज। यहाँ से क्या कर सकते हैं आप, लैंग्वेज से चेंज कर सकते हैं। देख लीजिए हम लोग लैंग्वेज चेंज करके एक बार देखेंगे। जहाँ देख लीजिए ये ट्रेंगल है, इस ट्रेंगल में एक बार टच करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ देख लीजिए इसमें क्या है, इंग्लिश है और हिंदी है। तो आप जो जिस भाषा में करना चाहते हैं सर्वे उसको आप कर सकते हैं। चलिए तो हम लोग इसको फिलहाल हिंदी करके देखते हैं, हिंदी कर देते हैं, ठीक है। ये देख लीजिए। उसके बाद दूसरा जो पेज खुलता है तो वो क्या है, देख लीजिए, ये बच्चों का सर्वेक्षण, बच्चों का सर्वेक्षण में और नीचे देख लीजिए यहाँ एक प्लस बॉटम है, क्योंकि अभी हम लोग को शुरू करना है तो ये नीचे जो सर्कल में एक प्लस बॉटम है इसमें हम लोग टच कर देंगे। जैसे ही टच करेंगे यहाँ एक नया पेज खुलेगा। देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, allow Dahar Jharkhand to use the location information of this device, मतलब लोकेशन ट्रैक करेगा, इसलिए इसको अलाउ कर देना है। हम लोग अभी अलाउ कर देते हैं क्योंकि ये डोर टू डोर जाके सर्वे करना है, इसलिए ये आपका लोकेशन मांग रहा है कि कहीं आप बाहर से ये काम कर रहे हैं या नहीं, ये इसका पता चल जाएगा, इसलिए आपको इसको अलाउ करना ही है, ठीक है। तो अलाउ कर देते हैं। अलाउ करने के बाद क्या है, देखिए हाउस होल्ड सर्वे की अनुमति संख्या दर्ज करें। अनुमानित जो संख्या है, यानी कि आपको जिस अब हाउस होल्ड सर्वे के समय आप हाउस हाउस नंबर दिए हैं, उस हाउस नंबर को आप यहाँ दर्ज करें। सोच लीजिए यहाँ हम अभी जीरो वन दर्ज कर देते हैं और उसके बाद जो है डन बटन दबा देते हैं, फिर सबमिट कर देते हैं, ठीक है, सबमिट कर देते हैं। आप क्या है, घरों की संख्या जोड़ें, हो गया। अब बाल जानकारी देख लीजिए, यहाँ फिर प्लस चिन्ह आ गया है, इसमें हम लोग जोड़ते हैं। देख लीजिए कोड, ये कोड क्या है उसको इसको भी हम लोग जोड़ना है। फिर कोड है, कोड में हम लोग देते हैं, देखिए जीरो जीरो वन दे देते हैं और डन कर देते हैं। फिर आगे ये देख लीजिए यहाँ कोना में नेक्स्ट है, इस नेक्स्ट बटन को भी दबा देते हैं हम लोग, नेक्स्ट, ठीक है, ये नेक्स्ट कर देते हैं। अब घर का मुखिया का नाम देख लीजिए, कोई भी जिस घर में जा रहे हैं उस घर का मुखिया का नाम दर्ज करना है, तो हम इसको आपको सिखाने के लिए कर रहे हैं, तो इसको कोई भी नाम दे सकते हैं। सोच लीजिए हम लोग इसको रमेश मुंडा नाम देते हैं, सोच लीजिए ये एक नाम है र रमेश मुंडा, ठीक है, और फिर डन कर देते हैं। डन कर दिए, उसके बाद फिर देख लीजिए वो नेक्स्ट बॉटम जो एकदम बिलो राइट साइड कॉर्नर में है नेक्स्ट, उसको नेक्स्ट को दबाते जाएंगे। मोबाइल नंबर डालना है, तो ठीक है, यहाँ एक एट डिजिट का मोबाइल नंबर देना है आपको, यानी कि एक नंबर हम दे दिए हैं, ये नंबर सही नहीं है, ठीक है, और एक नंबर खोज रहा है, देख लीजिए डबल नाइन, ठीक, दो नंबर हम दे दिए हैं। अब इसको फिर एक बार नेक्स्ट कर देते हैं, देख लीजिए यहाँ नेक्स्ट कर देते हैं। फिर आगे देखते हैं, देख लीजिए पुरुष, महिला और ट्रांसजेंडर, इसमें क्या है, ये पुरुष है या अगर महिला है तो महिला में देना होगा, और ट्रांसजेंडर है तो ट्रांसजेंडर तीन में देना होगा। तो हम लोग एक में टच कर देते हैं और फिर नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने तो वैवाहिक स्थिति, शादी नहीं की है, ठीक है। उसके बाद उसको दूसरा में देते हैं, कौन सा ये है आपका धर्म में, धर्म में है हिंदू, फिर नेक्स्ट कर देते हैं। कैटेगरी क्या है, सामान्य है, देख लीजिए आपको फिर थोड़ा सा बैक जाएंगे, इसमें देखिए हिंदू है। आप इसको अगर चेंज करना चाहते हैं धर्म को, ये बॉटम है आपका ट्रायंगल, इसमें टच करके आप इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। दे-, देख लीजिए ये सिख, ईसाई, जैन धर्म क्या क्या है, बुद्धिस्ट, पारसी, अन्य पता नहीं, अन्य में हम लोग डाल देते हैं, अन्य में डालते हैं, फिर आगे नेक्स्ट कर देते हैं, ठीक है। ये कैटेगरी, अब इसमें कैटेगरी में देख लीजिए, कैटेगरी में भी वही हम लोग करेंगे कि ये चेंज कर लेंगे, सिलेक्ट है सामान्य जाति, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग और पता नहीं, पता नहीं में पाँच में। तो ये क्या है कि अनुसूचित जनजाति में आते हैं तो इसमें अनुसूचित जनजाति दे देते हैं और फिर नेक्स्ट कर देते हैं। फिर इसका मुख्य व्यवसाय, इसका भी देखिए एक में कृषक है और इसको भी हम लोग सिलेक्ट करके देख सकते हैं। चलिए सिलेक्ट करके देखते हैं। सिलेक्ट में क्या है कि कृषक, देख लीजिए ये कृषक है, पशुपालन, मत्स्य पालन, कृषक मजदूर, गैर कृषक मजदूर या स्वरोजगारी व्यक्ति है, तो वो क्या है इसको हम लोग को देना है, ठीक है। तो इसमें देख लीजिए हम लोग इसको कृषक दे देते हैं, एक कृषक, फिर नेक्स्ट करते हैं। अब देख लीजिए परिवार पाठ्य सूची में शामिल है या नहीं, इसमें देखिए इसमें आपका एक और दो, दो में अगर है तो येस कर दीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। तो ये नहीं में देते हैं तो फिर जो भी है जैस, जैसे हिसाब से आप कर सकते हैं, है ना। इसमें इसको भी कर सकते हैं या इसको भी। चलिए हम लोग इसको दो में ही देख के हम लोग नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद देख लीजिए इसमें आयु वर्ग में हम लोग देख लीजिए तीन से पाँच आयु प्लस आयु वर्ग में देखते हैं जनसंख्या कितना है। ये लड़कों की संख्या जीरो और लड़कियां जीरो, कुल जीरो, ठीक है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट, अब उसके बाद क्या है देख लीजिए, सरकारी विद्यालय या सहायता प्राप्त विद्यालय आंगनबाड़ी शिशु सदन में नामांकन है कि नहीं, यानी कि ये जीरो है तो लड़का लड़की इसमें जीरो ही होगा। आगे हम लोग फिर चलते हैं नीचे, निजी मान्यता प्राप्त या संबंध स्कूल से बच्चों का नामांकन, ये भी जीरो होगा क्योंकि ऊपर में जीरो है। गैर मान्यता प्राप्त, गैर संबंध स्कूल, गैर मान्यता प्राप्त मदरसा या किसी अन्य विद्यालय में, ये पूरा ही सेक्शन जो है ना आपको जीरो जाएगा। इसलिए कोई अगर आप बच्चों की संख्या दिखाते हैं तो वो पार्टिकुलर स्थान को भरना होगा। विद्यालय में कभी भी नहीं नामांकित होने वाले बच्चों की संख्या भी यहाँ जीरो होगा। अच्छा, विद्यालय से Drop out छिजित होने वाले बच्चों की संख्या भी ड्रॉप्ट होगा, यानी कि विद्यालय से बाहर कुल बच्चों की या अनामांकित छिजित भी इसी ग्रुप में डिलीट जीरो होगा। तो हम लोग इसको फिर नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करते ही देख लीजिए छः से आठ दस प्लस आयु वर्ग के बच्चों की संख्या आएगा। अब हम लोग इसको देखेंगे, ठीक है। इसमें आपका छः से दस में एक है, चलिए उसके बाद नेक्स्ट कर देते हैं। एक लड़का है, लड़की जीरो, कुल एक। तो ये बच्चा जो है ना क्या है, आप सरकारी विद्यालय, सहायता प्राप्त विद्यालय या आंगनबाड़ी में भर्ती है कि नहीं, नामांकन है कि नहीं, तो इसको हम लोग देखते हैं। इसमें जब लड़का है एक दे देते हैं, ठीक है। अब एक हो गया, नेक्स्ट कर देते हैं। देख लीजिए यहाँ अब एक कुल एक हो गया, ये नामांकित है, यानी कि आपको निजी संबंधित स्कूल से कुछ भी यहाँ जीरो होगा। उसके बाद जो भी यहाँ स्थिति आएगा ये आपको जीरो करना होगा, क्योंकि वो एक बच्चा था वो नामांकन हो गया है, Drop out भी नहीं होगा, छिजित भी नहीं होगा, अनामांकित भी नहीं होगा। आगे हम लोग फिर इसको नेक्स्ट कर देते हैं। जैसे नेक्स्ट करते हैं आपको देख लीजिए ग्यारह से तेरह आयु वर्ग के बच्चों की संख्या यहाँ देना है। अब इसको हम लोग फिर देखते हैं, ये आपका क्या है कि ग्यारह से तेरह आयु वर्ग के एक लड़की है, ठीक है, उसको भी नेक्स्ट कर देते हैं और कुल एक है। अब क्या है, ये सरकारी विद्यालय से बच्चे शिशु सदन में नामांकन है, है या नहीं, इसको ये दर्शाना है। अगर नहीं है तो आगे चल जाना है। इसमें देख लीजिए लड़कियां हैं तो एक ये भी नामांकन नामांकित है, ठीक है। अब नामांकित है तो ये कहीं नहीं होगा, ये सरकारी स्कूल में पढ़ रही है। आगे चलिए देख लीजिए यहाँ सब जीरो ही होगा, आपको कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। देख लीजिए यहाँ है। अब उसको नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करते ही आपको देख लीजिए ये चौदह से पंद्रह प्लस आयु वर्ग के बच्चों की संख्या मांगा जा रहा है, ठीक है। इसमें हम लोग फिर से एक बार ट्राई करते हैं। लड़कों की संख्या इसमें क्या है, एक लड़की हम लोग दर्शा देते हैं। आप वहाँ जाके अपने घर में अपना जो पोषक क्षेत्र में है वहाँ जाके करना है, इसलिए आप सही सही भरिएगा। चलिए आगे हम लोग चलते हैं। देख लीजिए लड़कियाँ एक है और ये अभी फ़िलहाल लड़का लड़कियाँ जो है ना किसी भी सरकारी या सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालय में नामांकित नहीं है और निजी संबंध में भी नहीं है और ये गैर सरकारी संबंध मदरसा या किसी में नहीं है, यानी कि ये क्या है, किसी भी कभी भी नामांकित नहीं हुआ बच्चों की संख्या दिखाना है यहाँ, या Drop out, यानी कि कभी कभी पढ़ रही थी और अभी वो पढ़ाई छोड़ दी है, इसको दर्शाना है। लड़की है, कुल एक हो गया। अब इसमें विद्यालय से बाहर रहने वाले अनामांकित या छिजित, जब एक अपने आप आ गया, देख लीजिए वहाँ दिए हैं तो एक हो गया, ठीक है। अब इसको हम लोग नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट कर देते हैं तो इसमें आपका फिर मांगेगा सोलह से सत्रह प्लस के बारे में, ठीक। उसको बाद इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसमें भी जीरो दे देते हैं, कोई बात नहीं, यहाँ सोलह से सत्रह में नहीं है तो जीरो देके हम लोग इसमें सब में जीरो होगा। आगे चलते हैं और इसमें कर देते हैं नेक्स्ट। जैसे नेक्स्ट हो गया, देख लीजिए कुल छात्र संख्या आया एक लड़का दो लड़की कुल तीन। अब एक है ना, देख लीजिए एक बार फिर से जैसे हम लोग फीड किए हैं, एक लड़का दो लड़की है, ठीक है, कुल तीन हो गया। ओके, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। देख लीजिए इसमें से क्या है, एक सरकारी में लड़का पढ़ रहा है, एक लड़की पढ़ रही है और कुल दो हो गया पढ़ने वालों में से। और संबंध प्राप्त मतलब निजी विद्यालय में, निजी मान्यता प्राप्त विद्यालय में जीरो हो गया है और गैर मान्यता प्राप्त में भी जीरो है, हो गया है और जो कभी नामांकित नहीं होने वाले बच्चे भी जीरो है। और क्या है, छिजित में देख लीजिए यानी कि Drop out में एक लड़कियां हैं जो कुल एक है। अब विद्यालय से बाहर रहने वाले संख्या भी वही लड़की को दर्शाया जा रहा है यहाँ। फिर हम लोग क्या करते हैं कि नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट जैसे करते हैं, क्या परिवार विस्थापित हो गया है या पिछले तीन वर्षों में एक ही बार प्रवासित किया है, ये भरना है, है ना, या उसी जगह पर है, तो ये नहीं देंगे, ठीक है, क्योंकि हम लोग अभी जो जब उसको सर्वे कर रहे हैं, जो ऑब्वियसली वो घर में होंगे तभी ना पता चलेगा। और उसके बाद क्या करते हैं, राइट साइड नीचे कॉर्नर में कंप्लीट बॉटम है उसको दबा देते हैं। जैसे ही दबाते हैं, जितना हम लोग इसमें सर्वे किए हैं वो dahar पोर्टल में अपलोड हो जाएगा।
Suvidha 2010 बहुत मेहनत से आपकी सुविधा के लिए यह वीडियो तैयार किया है।
इसलिए प्रोत्साहन के लिए वीडियो को लाइक कर दें, अपनों को और ज़रूरतमंद साथियों को शेयर कर दें ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। Suvidha 2010 यूट्यूब चैनल आपका अपना पसंदीदा चैनल है। नया नया वीडियो, नई नई जानकारी पाने के लिए वीडियो के नीचे दिया हुआ लाल रंग के सब्सक्रिप्शन बटन को फ्री में सब्सक्रिप्शन ले लें। वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आपको मिले, इसके लिए सब्सक्रिप्शन बटन के सामने का ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा दें। चैनल को सपोर्ट करने, लाइक एवं शेयर करने और देखने के लिए धन्यवाद।